नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए 100 जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो स्टैटिक जीके से रिलेटेड हैं। ये क्वेश्चन हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप रेलवेज़ की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या सेंट्रल का कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इनमें से आपको क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं 100%। इनको याद कर लीजिए। आपकी ही डिमांड पर इस वीडियो को मैं ऑफलाइन लेकर आया हूँ। 100 क्वेश्चन में कंप्लीट कराऊंगा फुल स्पीड में। वीडियो को 2-3 बार देखकर सारे क्वेश्चंस याद कर लीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा आपके लिए, और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करिएगा। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न है, हिटलर की आत्मकथा का नाम क्या है? तो मीन कैंप मेरा संघर्ष हिटलर की आत्मकथा का नाम है। अमेरिका के मूल निवासियों को क्या कहा जाता था? तो अमेरिका के मूल निवासियों को रेड इंडियन कहा जाता है। अमेरिका को पूर्व स्वतंत्रता कब मिली थी? तो 1776 में अमेरिका को स्वतंत्रता मिली थी। अमेरिका ने दास प्रथा पर कब प्रतिबंध लगाया था? तो अमेरिका ने 1808 में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। आधुनिक फ्रांस का निर्माता किसे कहा जाता है? तो नेपोलियन बोनापार्ट को आधुनिक फ्रांस का निर्माता कहते हैं। आधुनिक रूस का निर्माता किसे कहते हैं? तो स्टालिन को आधुनिक रूस का निर्माता कहा जाता है। इटली का कौन सा नगर पुनर्जागरण केंद्र था? तो इटली का फ्लोरेंस नगर पुनर्जागरण का केंद्र था। ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक क्या है? तो ईसाई धर्म का सर्वाधिक पवित्र प्रतीक क्रॉस है। ईसाई धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो ईसा मसीह जी ईसाई धर्म के प्रवर्तक थे। एशिया का मरीज किसे कहा जाता है? तो चीन को एशिया का मरीज कहते हैं। कानून की आत्मा की रचना किसने की? तो मॉन्टेस्क्यू ने कानून की आत्मा नामक रचना की रचना की। कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? तो कार्ल मार्क्स जर्मनी का निवासी था। चीन का राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? तो सन यात सेन को चीन का राष्ट्रपिता कहा जाता है। चीन की सभ्यता को किस नाम से जाना जाता है? तो पील नदी की सभ्यता के नाम से चीन की सभ्यता को जाना जाता है। चीन के बॉक्सर आंदोलन का नेता कौन था? तो हेंग विंग चीन के बॉक्सर आंदोलन का नेता था। चीनी क्रांति का नेता कौन था? तो सन यात सेन चीनी क्रांति का नेता था। जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता किसे माना जाता है? तो जर्मनी के आर्थिक राष्ट्रवाद का पिता फ्रेडरिक लिस्ट को माना जाता है। जापान को किस नाम से संबोधित किया जाता था? तो जापान को पीत आतंक के नाम से संबोधित करते थे। जापान ने रूस को कब हराया था? तो जापान ने 1905 में रूस को हराया था। जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत किसने की थी? तो जापान में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत मुत्सुहितो ने की थी। डिवाइन कॉमेडी किसकी रचना है? तो डिवाइन कॉमेडी दांते की रचना है। तुर्की धर्मनिरपेक्ष राज्य कब बना? 1924 में तुर्की धर्मनिरपेक्ष राज्य बना था। तुर्की में ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन कब प्रारंभ हुआ? तो तुर्की में ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रचलन जो है 26 दिसंबर 1925 में शुरू हुआ।
द लास्ट जजमेंट और द फॉल ऑफ मैन किसकी रचना है? तो द लास्ट जजमेंट और द फॉल ऑफ मैन जो है माइकल एंजेलो की रचना है। दुनिया के मजदूर एक हों ये नारा किसने दिया था? तो कार्ल मार्क्स ने दुनिया के मजदूर एक हों ये नारा दिया था। द्वितीय युद्ध के दौरान जापान के किन नगरों पर परमाणु बम गिराए गए थे? तो द्वितीय युद्ध के दौरान हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराए गए थे। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था। द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय किसे जाता है? तो द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय का श्रेय रूस को जाता है। धर्म सुधार आंदोलन का जनक किसे कहते हैं? तो मार्टिन लूथर किंग को, जो कि जर्मनी से हैं, धर्म सुधार का जनक कहा जाता है। नाजीवाद का जनक कौन है? तो नाजीवाद का जनक हिटलर है। नाजीवाद की स्थापना हिटलर ने कब की थी? तो 1920 में नाजीवाद की स्थापना हिटलर ने की थी। नाजीवाद का उदय कहां पर हुआ था? तो जर्मनी में नाजीवाद का उदय हुआ था। नेपोलियन के पतन का कारण क्या था? तो रूस पर आक्रमण करना नेपोलियन के पतन का कारण था। नेपोलियन को बंदी बनाकर कहां भेजा गया था? तो नेपोलियन को बंदी बनाकर हेलेना द्वीप पर भेज दिया गया था। नेपोलियन फ्रांस का सम्राट कब बना था? तो नेपोलियन फ्रांस का सम्राट 1804 में बना था। पक्की सड़कें बनाने की विधि कहां से विकसित हुई है? तो पक्की सड़कें बनाने की विधि स्कॉटलैंड से विकसित हुई है। पतंग उड़ाने की कला सर्वप्रथम किसने विकसित की थी? तो पतंग उड़ाने की कला सर्वप्रथम जो है चीन ने विकसित की थी। पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ क्या है? तो पुनर्जागरण का बौद्धिक अर्थ आंदोलन। पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण क्या था? तो तार्किकवाद और मानवतावाद पुनर्जागरण का मुख्य लक्षण था। पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? तो पुनर्जागरण कला में, पुनर्जागरण काल में चित्रकला का मुख्य जनक जो है जियाटो को माना जाता है। पूर्ण रूप से दास प्रथा का अंत किसने किया था? तो पूर्ण रूप से दास प्रथा का अंत अब्राहम लिंकन ने किया था। पैगंबर की शिक्षाओं का संग्रह किस ग्रंथ में है? तो पैगंबर की शिक्षाओं का संग्रह कुरान ग्रंथ में है। पैगंबर के उत्तराधिकारी को क्या कहा जाता था? तो पैगंबर के उत्तराधिकारी को खलीफा कहते थे। पैगंबर साहब को कहाँ दफनाया गया था? तो मदीना में पैगंबर साहब को दफनाया गया था। फासिज्म का उदय कहाँ पर हुआ? तो फासिज्म का उदय इटली में हुआ था। फासिज्म का जनक किसे माना जाता है? तो फासिज्म का जनक मुसोलिनी को माना जाता है। फासीवाद विचारधारा का संस्थापक कौन था? तो फासीवाद विचारधारा का संस्थापक मुसोलिनी था। फ्रांस की राज्य क्रांति कब शुरू हुई थी? तो फ्रांस की राज्य क्रांति सत्रह सौ में शुरू हुई थी। फ्रांस की क्रांति से पूर्व फ्रांस में कैसी व्यवस्था थी? तो फ्रांस की क्रांति से पूर्व फ्रांस में सामंती व्यवस्था थी। फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? तो सेंट साइमन को फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक माना जाता है। बोल्शेविक क्रांति कब शुरू हुई थी? तो 1917 में बोल्शेविक क्रांति शुरू हुई थी। मदर किसकी रचना है? तो मैक्सिम गॉर्की की रचना है मदर। माइकल एंजेलो कौन था? तो मूर्तिकार और चित्रकार था माइकल एंजेलो। मिस्र के राजा को क्या कहा जाता था? तो मिस्र के राजाओं को फराओ कहते थे।
मिस्र के विशाल पिरामिड का निर्माण किसने करवाया था? तो मिस्र के विशाल पिरामिड का निर्माण सम्राट खुफरू ने गीजा में करवाया था। मेसोपोटामिया के देव मंदिर क्या कहलाते हैं? तो मेसोपोटामिया के देव मंदिर जिगुरत कहलाते हैं। मेसोपोटामिया की सभ्यता कहाँ विकसित हुई थी? तो इराक में मेसोपोटामिया की सभ्यता विकसित हुई थी। मैग्ना कार्टा क्या था? तो सर्वसाधारण के अधिकारों का घोषणा पत्र मैग्ना कार्टा कहलाता है। मोनालिसा किसकी कृति थी? तो मोनालिसा लियोनार्दो दा विंसी की कृति है। यूरोप का मरीज किसे कहते हैं? तो यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। यूरोपीय पुनर्जागरण कहाँ से शुरू होता है? तो यूरोपीय पुनर्जागरण इटली से शुरू होता है। रूस का अंतिम जार कौन था? तो निकोलस द्वितीय रूस का अंतिम जार था। रूस के शासक को क्या कहा जाता था? तो रूस के शासक को जार कहा जाता था। रूस में नई आर्थिक नीति किसने लागू की थी? तो लेनिन ने 1921 में रूस में नई आर्थिक नीति लागू की थी। रूसी साम्यवाद का जनक किसे माना जाता है? तो प्लेखानोव को रूसी साम्यवाद का जनक माना जाता है। रेशम उद्योग की सर्वप्रथम शुरुआत कहाँ पर हुई थी? तो रेशम उद्योग की सर्वप्रथम शुरुआत चीन में हुई थी। लेटर्स ऑन इंग्लिश की रचना किसने की है? तो लेटर्स ऑन इंग्लिश की रचना वॉल्टेयर ने की है। वाटरलू का युद्ध किन किन के बीच में लड़ा गया था? तो नेपोलियन और मिश्र राष्ट्रों के बीच में 1815 में वाटरलू का युद्ध लड़ा गया था। विश्व में सर्वप्रथम सिक्का और कागजी मुद्रा का प्रचलन कहाँ से शुरू हुआ? तो विश्व में सर्वप्रथम सिक्का और कागजी मुद्रा का प्रचलन चीन से शुरू हुआ। वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक कौन था? तो कार्ल मार्क्स वैज्ञानिक समाजवाद का संस्थापक था। बोल्शेविक क्रांति के नेता कौन थे? तो बोल्शेविक क्रांति के नेता लेनिन थे। सबसे पहले धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना कहाँ पर हुई? तो सबसे पहले धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना अमेरिका में हुई थी। समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति कौन था? तो समुद्री मार्ग से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला व्यक्ति मैगलन था। सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति कहाँ पर हुई थी? तो सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में हुई थी। सर्वप्रथम राष्ट्रवाद कहाँ पर विकसित हुआ? तो सर्वप्रथम राष्ट्रवाद फ्रांस में विकसित हुआ था। शीशे का सर्वप्रथम उपयोग कहाँ पर हुआ था? तो मेसोपोटामिया की सभ्यता में शीशे का सर्वप्रथम उपयोग हुआ था। सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, ये किसने कहा था? तो सौ चूहों की अपेक्षा एक सिंह का शासन उत्तम है, वॉल्टेयर ने यह कहा था। सौर पंचांग किस देश की देन है? तो सौर पंचांग मिस्र की देन है। हजरत मोहम्मद के बचपन का नाम क्या था? तो हजरत मोहम्मद के बचपन का नाम अमीन था। 24 दिसंबर 622 को हजरत मोहम्मद के मक्का से मदीना की यात्री को किस नाम से जाना जाता है? तो हिजरी संवत या मुस्लिम संवत के नाम से जाना जाता है। किसको स्वामी विवेकानंद ने शेरनी, रविंद्रनाथ टैगोर ने लोकमाता और अरविंद घोष ने अग्निशिखा कहा था? तो ये तीनों बातें मार्गरेट नोबल, सिस्टर निवेदिता के बारे में कही गई थी।
विभाजन करो और जाओ, डिवाइड एंड क्विट का नारा किसने दिया था? तो मुस्लिम लीग ने 1943 के कराची अधिवेशन में विभाजन करो और जाओ का नारा दिया था। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी जी थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अल्पमत का प्रतिनिधित्व किसने कहा था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अल्पमत का प्रतिनिधित्व जो है डॉक्टर लॉर्ड डफरिन, तत्कालीन वायसराय जो था उसने कहा था। किस अंग्रेज को हर्मिट ऑफ शिमला जैसी आदर सूचक संज्ञा से सम्मानित किया जाता है? तो कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम को हर्मिट ऑफ शिमला जैसी आदर सूचक संज्ञा से सम्मानित किया जाता है। पहले ब्रिटिश सम्राट जो भारत यात्रा पर आए थे उनका नाम क्या था? तो पहले ब्रिटिश सम्राट जो भारत की यात्रा पर आए थे उनका नाम जॉर्ज पंचम था। भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति के समय इंग्लैंड में क्लाइमेट एटली के नेतृत्व में किस राजनीतिक दल की सरकार थी? तो वहां पर लेबर पार्टी की सरकार थी। ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए कूका आंदोलन कहां पर शुरू हुआ था? तो ब्रिटिश शासन को समाप्त करने के लिए कूका आंदोलन पंजाब में हुआ था। 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कांग्रेस किस स्थान पर आयोजित की गई थी? तो अखिल भारतीय खिलाफत कांग्रेस दिल्ली में आयोजित हुई थी। मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति किस सत्याग्रह से संबंधित थी? तो मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति बारदोली सत्याग्रह की जांच से संबंधित थी। केसरी समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक केसरी समाचार पत्र के संपादक थे। केशव चंद्र सेन ने किस संगठन की स्थापना की थी? तो केशव चंद्र सेन ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। आज़ाद हिंद फौज के किन किन नेताओं पर लाल किले में मुकदमा चलाया गया? तो आज़ाद हिंद फौज के शाहनवाज खान, गुरदयाल सिंह ढिल्लों और प्रेम सहगल के ऊपर जो है मुकाबला ला, लाल किले पर चलाया गया था। रॉयल इंडियन नेवी ने कब विद्रोह शुरू कर दिया था? तो रॉयल इंडियन नेवी ने फरवरी 1946 में विद्रोह शुरू किया था। शिमला सम्मेलन किस वायसराय के कार्यकाल में आयोजित किया गया था? तो शिमला सम्मेलन लॉर्ड बेवेल के कार्यकाल में आयोजित हुआ था। भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी थे। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान का संकल्प स्वीकार किया था? तो 1940 में मुस्लिम लीग ने एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान का संकल्प स्वीकार किया था। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। बंगाल विभाजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में हुआ था। अभिनव भारत क्या था? तो अभिनव भारत एक अतिवादी संगठन था, क्रांतिकारी देश की रक्षा के लिए संगठन था। किस वायसराय के शासनकाल में Indian penal code, civil procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पारित किए गए? तो ये तीनों civil procedure code, Indian penal code और criminal procedure code Lord Canning के शासनकाल में पारित हुए। वह अमेरिकी पत्रकार कौन था जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी जी के साथ में था? तो उस अमेरिकी पत्रकार का नाम था लुई फिशर। चंपारण जनपद में तिनकठिया प्रथा का मतलब क्या था? तो चंपारण जनपद में तिनकठिया प्रथा का मतलब था किसानों द्वारा तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना।
कांग्रेस के नरमपंथी और गरमपंथी गुटों में विभाजन कहाँ पर हुआ था, कब हुआ था, किस अधिवेशन में हुआ था? ये आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिए और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे ऑफलाइन वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चैनल पर लाइव क्लास अलग चलती है, ऑफलाइन अलग चलती है। जिनके पास लाइव क्लास का टाइम देखने का नहीं होता उनके लिए ऑफलाइन वीडियो बनते हैं, छोटे छोटे वीडियो 10-10 20-20 मिनट के, जो डेढ़ डेढ़ घंटे की लाइव क्लास नहीं देख सकते, इन छोटे क्वेश्चंस वीडियो को देखकर अपनी क्लासेस कवर कर सकते हो। तो मैं आपसे भी बोल रहा हूँ, अगर आप लाइव क्लास देखते भी हो तो ऑफलाइन वीडियो देखा करो। ऑफलाइन वीडियो कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करा देता है आपके लिए। यही सौ क्वेश्चन एक घंटे सवा घंटे लगते हैं पढ़ने के लिए लाइव क्लास में, जो अभी तेरह मिनट में कंप्लीट हो गए। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपने अपने दोस्तों को शेयर करने के साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।